हाई गाईज वेलकम एक माई चानल मैं हूँ सुगम और मेरे चानल पर फिर से एक बार आपका स्वागत है तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही रिक्फेस्ट टॉपिक लिए हूँ क्योंकि मुझे बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं कि जब मैं कोई विट लॉस ड्रिंग पताती हूँ या कोई भी डाइट बजाती हूँ तो उनका मुझे अधना मुसिए होता है कि सुगम मेरे ओफर और बॉड़ी में फैट नहीं है सिर्फ मेरे तम्य एरिया में पैट है तो उस पर्टिकुलर तम्य एरिया के लिए मैं क्या करूँ कि मुझे ओवर और बॉड़ नीचे अब्डॉमनल एरिया में निकला होता है अब्डॉमनल एरिया का जो पेट हो अकसर प्रेगनसी के बाद होता है पहले कुछ-कुछ लोगों का होता है लेकिन 80% केस में ये प्रेगनसी के बाद होता है तो इस द्रिंग के थ्रूम मैंने भी अपना जो अब्डॉमनल एर को यह बिल्कुल टच भी नहीं करेगा यानि कि अगर आप जैसे कुछ लोगों के साथ क्या होता है क्युंकि फिरिस का भी फ्यार चला जाता है जब कि वो चाहते हैं कि फिरिस थोड़ा सा गोलुमोली रहे तो टाइम को बेस्में करते हैं और वीडियो की तरह बढ़ता है लेकिन उससे पहले जिन लोगोंने मेरे चानल को बीटक सब्सक्राइब नहीं किया है फिर्स्ट पॉल मेरे चानल को सब्सक्राइब करें और उसके बगल में जो बैल आइकल लगी है उसे प्रेस करना ना भूले ताकि आप मेरे लेटेस वीडियो का अप्डेट पासके एक मेरा नया चानल भी है सुगम व्लॉक्स करके जिसमें मैं ब्यूटी टेप्स हेयर क्यार अपने व्लॉक्स करती हूं उसका लिंक अभी आपको उपर शो हो जाएगा आई बटन पर तो वहां पर जैसे क्लिक करेंगे आप मेरे उस चानल को पहुच जाएगे तो उस चानल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करें तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरह आपे आपको ग्रीं टी के टी बैक्स नहीं यूज कर रही हूं मैं लूज वाली ग्रीं टी यूज कर रही हूं तो आप भी हो सके तो चनल तो Gram 22 तर को नहीं द victories डाल रही हूं और इसे बहुत अच्छ़ करूंगे यानी की एक से दो मिनट पक इसे मैं ईर्फ्यूज करोंगे जब इसे तो इसलिए ग्रिंटी जो है वह बहुत अच्छे से हमारे बॉड़ी पैट को कम करती है विदाउट एक्सराइज विदाउट योग तो बहुत अच्छे से आप इसको इंफ्यूस करिए तो यहां पर मैं इसे एक से दो मिनट के लिए धीमी आज पर ऐसे ही छोड़ दूंगे जिसे की इंफ्यूस हो जाए आप इसके बाद मैं इसे जिस भी कंटेनर में आप पीते हूं इस कंटेनर में आप इसे स्ट्रीन कर लीजे तो यह जो पीरा कंटेनर है यह हाफ लिटर का है अब आप इसमें एक लैमन अच्छे-से डीजे पूरा एक लैमन आपको लेना है और इस लैमन को मैं इसमें ही डाल दूंगे जिसे के जितना भी इसका रस है वह फूरी तरह से इंफ्यूस हो जाए और आपको इसी आपको इतना ही गरम इसे ऐसे ही पीना है यानि कि इसे वैसे ही पीना है तो अब ये मैं आगे आपको बताऊंगी कि आपको इसे कैसे लेना है कब लेना है आपको इसे पीना है बहुत ही अच्छे पीना है और किस तरह से पीना है ये भी मैं आपको अब आगे बताऊंगी कि आपको इसे कैसे लेना है कब लेना है हो सके तो इसे दिन में तीन टाइम लीजे यानि कि जैसे मैं बताती हूं कि ब्रेगफास के बाद डिनर के बाद और ल जमाने हीम होगा, आप ले सकते हैं इसे as a morning drink और night drink भी, लेकिन सबसे ज़ादा benefit इसका तब मिलेगा जब आप इसे खाने के बाद लोगे, और मतलब तीनो टाइम पे मिल के बाद लोगे, तब ये आपके उस particular खाने पे जाके काम करेगा, और उसे जितनी भी अच्छी चीज़ और मेरा नया चैलने भी जरूर से जरूर सबस्क्राइब करेगा, क्योंकि बहुत सी उसमें beauty tips और hair care और मेले vlogs भी आते हैं, तब तक के लिए, बाबाई